नमस्कार, जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news. Jharkhand vidhansabha में मानसून सत्र का आज तीसरा दिन था। आज भी सदन के बाहर भाजपा के विधायकों ने धरना दिया। विधायकों ने धरना देते हुए राज्य सरकार से झारखंड को सुखाड़ घोषित करने, इसके साथ ही विपक्ष ने नियोजन नीति को लेकर भी सरकार को घेरा। नियोजन नीति नहीं लागू करने पर अमर बाउरी ने सरकार पर निशाना साधा और कहा कि झारखंड के युवा ठगे हुए महसूस कर रहे हैं और साथ ही उन्होंने आज फिर से राज्य सरकार से इस्तीफे की मांग की है। वहीं सदन के बाहर मांडर सीट से कांग्रेस विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने कहा कि मुख्यमंत्री से सुखाड़ को लेकर चर्चा की गई है। मुख्यमंत्री राज्य को सुखाड़ घोषित करेंगे, इसकी आशंका है। वहीं उन्होंने कहा, नियोजन नीति को लेकर बीजेपी विधायकों के पेट में दर्द क्यों हो रहा है। विधानसभा के बाहर राज्य के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता को भी मीडिया ने राज्य के लॉ एंड ऑर्डर पर घेरा तो मंत्री ने कहा कि हर जगह घटनाएं होती रहती हैं। सदन के अंदर की कार्यवाही 11 बजे प्रश्नकाल के साथ शुरू हुई। आज भी सदन काफी हंगामेदार रहा। आज सदन में सत्ता पक्ष ने ही पहले राज्य सरकार को घेरा। सत्तारूढ़ पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा के बोरियो से विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने राज्य में खनिज की लूट को लेकर अपनी ही सरकार से सवाल पूछा। उन्होंने नियम के विरुद्ध खनन पट्टा देने की बात कही। भाजपा विधायक सीपी सिंह ने विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो से राज्य में विधि व्यवस्था, नियोजन नीति और स्थानीय नीति जैसे मुद्दों पर चर्चा करने का आग्रह किया। सीपी सिंह ने कहा कि इन मुद्दों पर चर्चा नहीं हो रही है, इसलिए विपक्ष हंगामा कर रहा है। इसी बीच सदन की कार्यवाही साढ़े बारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। इसके बाद शून्यकाल के साथ सदन की शुरुआत हुई। इस दौरान हंगामे के बीच एक एक कर सदस्यों ने शून्यकाल की सूचनाएं पढ़ी। शून्यकाल के बाद सदन की कार्यवाही फिर से दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई थी। सत्ता पक्ष के विधायक सुदिव्य कुमार ने अनुपूरक बजट पर अपना पक्ष रखते हुए मणिपुर में हुई हिंसा को लेकर भाजपा को घेरा। वहीं विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने अनुपूरक बजट के पक्ष में अपना मत जाहिर किया। वहीं जामताड़ा से कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने बाबूलाल मरांडी और उनके बीच चल रही ट्विटर वॉर को सदन में उठाया। उन्होंने कहा, बाबूलाल मरांडी पहले सेक्युलर आदमी थे, भाजपा के ऑफिस में घुसते ही बदल गए। इसके साथ ही इरफान अंसारी ने मधुपुर को जिला बनाने की मांग सदन के समक्ष की, जिसके बाद राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने सदन को अनुपूरक बजट पेश करने का कारण बताया और सभी विधायकों को सदन की कार्यवाही में भाग लेने के लिए धन्यवाद किया और बीते चार सालों में हेमंत सोरेन की सरकार द्वारा किए गए अच्छे कामों को भी गिनाया। सदन के अंत में स्पीकर ने अनुपूरक बजट के प्रस्ताव को बहुमत की सहमति से पास कर दिया और इसके साथ ही सदन कल यानी 2 अगस्त 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। सदन के आगे की कार्यवाही कल सुबह 11 बजे शुरू होगी। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहें the fourth pillar dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।